नमस्कार दोस्तों, भारतीय किसान यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस video में हम अरंडी की फसल के अंदर लगने वाली सभी प्रकार की कीट बीमारियां यानी बुवाई से अंत तक अरंडी की फसल में कौन-कौन सी कीट बीमारियां लगती है उनकी ए टू जेड सारी जानकारी के बारे में चर्चा करेंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। आज के बाद आपको arandi ki kheti में किसी भी प्रकार का रोग लग रहा हो या किसी भी प्रकार का कीड़ा या इल्ली लग रही हो तो उसकी बेस्ट दवा आपको पता होगी यह video देखने के बाद। तो दोस्तों इस video को अंत तक जरूर देखें। अरंडी का जो पहले प्रकार का रोग है वो है फ्यूजेरियम विल्ट या ukta rog, जो कि अरंडी का सबसे भयंकर रोग माना जाता है। दोस्तों यह रोग आने के बाद में इस रोग का कोई उपचार नहीं है, तो इस रोग को हमें ध्यान से समझना होगा कि यह है क्या पहले तो। तो दोस्तों इस रोग की जो फफूंद है वो ज़मीन के अंदर होती है यहाँ दोस्तों, यानी ज़मीन से पौधे में प्रवेश करके पूरे पौधे को ब्लॉक कर देती है और उसको जकड़ के उसको सुखा देती है। या दोस्तों बीज जो होता है, बीज के बीज ही संक्रमित पाया जाता है, कभी-कभी बीज पर पाई जाती है तो बीज उगते ही उसके अंदर पहुंच जाती है और पूरे पौधे को जकड़ लेती है। और जब लक्षण अपने को दिखते हैं तो उसमें सबसे पहले निचली पत्तियां हैं दोस्तों वो पीली पड़ने लगती हैं, यानी नाइट्रोजन का पीलापन है उससे थोड़ा ये अलग पीलापन होता है दोस्तों, यानी फफूंद का पीलापन है, यह फ्यूजेरियम ऑक्सीस्पोरम नामक फफूंद से होता है दोस्तों। तो यह दोस्तों थोड़ा अलग पीलापन होगा आपको। और पत्तियों के सिराओं, निचली पत्तियों की सिराएं हैं उनके बीच में आपको सबसे पहले पीलापन दिखेगा, बाद में वो पत्तियां मुरझाएगी, निचली काफ़ी पत्तियां मुरझा जाएगी, पौधे के ऊपर वाली पत्तियां वो दोस्तों लुढ़क जाएगी, ऐसे झुक जाएगी और धीरे धीरे मुरझा कर पूरा पौधा खत्म हो जाएगा। यही दोस्तों विल्ट या ukta rog है दोस्तों। बाद में पूरा का पूरा खेत भी नष्ट हो सकता है, इसलिए अपने को सही से ध्यान रखने के लिए रोग के बचाव के बारे में बात करें तो बोने से पहले ही अपने को या तो ज़मीन में ढाई किलो ट्राइकोडर्मा विरिडी एक परसेंट को प्रति एकड़ के अंदर डालना है दोस्तों, या दोस्तों बीज को उपचारित करना है जिसमें ट्राइकोडर्मा विरिडी एक परसेंट से अपने को लेना है, दस ग्राम प्रति किलो बीज पर स्प्रे करना है। या दोस्तों अगर ये नहीं लेना चाहते हो तो यूपीएल का साफ वगैरह आता है, कार्बेंडाजिम बारह परसेंट प्लस मैनकोजेब तिरसठ परसेंट, इसको लेना है अपने को दो ग्राम प्रति किलो बीज पर और इसको बीज पर स्प्रे कर देना है और बीज को छांव में सुखाकर बो देना है। दोस्तों इस लिस्ट में जो अगला रोग है उसमें पत्तियों पर सबसे पहले आपको सफ़ेद फफूंद के चूर्ण दिखाई देगा, यानी छोटे-छोटे धब्बे दिखाई देंगे, फिर बाद में आटे जैसा चूर्ण दिखाई देगा। तो ये है पाउडरी मिल्ड्यू या चूर्णिल आसिता इसको कहते हैं। दोस्तों यह भी एक फफूंद जनित रोग है और इसके लिए यदि रोग कम मात्रा में है तो आप सल्फर अस्सी परसेंट डब्ल्यू जी वाला होता है उसे दो ग्राम प्रति लीटर पानी के हिसाब से स्प्रे करेंगे तो ये रोग खत्म हो जाएगा। लेकिन दोस्तों यदि रोग ज़्यादा स्थिति में चला गया है तो और ज़्यादा हो रहा है तो उसके बचाव और उपचार के लिए आपको क्या करना है कि टेबुकोनाजोल पच्चीस पॉइंट नौ परसेंट या दोस्तों एजोक्सोस्ट्रोबिन ग्यारह परसेंट प्लस टेबुकोनाजोल अठारह पॉइंट तीन परसेंट नामक जो बहुत ही स्ट्रॉन्ग दोनों कीट फफूंदनाशक हैं, इन दोनों का एक एम एल प्रति लीटर पानी के हिसाब से स्प्रे कर दीजिए। इसके साथ में आप कीटनाशक वगैरह और टॉनिक, प्लांट टॉनिक जो जिसे प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर कहते हैं उसे भी मिला सकते हो। अगला रोग है रस्ट, जो कि जिसमें क्या होता है दोस्तों पत्तियों पर ज़्यादातर जंगनुमा संरचना दिखती है, यानी जंग लग गया हो जैसे पत्तियों और टहनियों पर आपको दिखाई देता है। इसके लिए भी दोस्तों पाउडरी मिल्ड्यू वाले सारे फफूंदनाशक काम कर जाएंगे। साथ ही साथ दोस्तों एक रोग और भी होता है ग्रे मोल्ड, जिसमें इस प्रकार की रुईनुमा फफूंद इसमें जम जाती है, आपके इसमें जो फल जो आता है इसमें जम जाती है, तो इसमें भी यही फफूंदनाशक काम करेगा, एजोक्सिस्ट्रोबिन और टेबुकोनाजोल वाला फफूंदनाशक। तो ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग फफूंदनाशक है दोस्तों, यानी तीनों रोगों में यही फफूंदनाशक और सेम डोज आपको प्रयोग करनी है। दोस्तों इस लिस्ट में अपना अगला रोग है वो है बैक्टीरियल ब्लाइट, जिसमें पत्तियों पर छोटे-छोटे इस प्रकार के आपको धब्बे दिखाई देंगे, बाद में ये धब्बे बाद में टहनियों पर भी दिखाई देंगे और ये फैल जाएंगे और पत्तियां सूखने लग जाएगी। दोस्तों यह बैक्टीरिया जीवाणु के कारण होता है, तो इसके लिए स्ट्रेप्टोसाइक्लिन का जो पाउच होता है पीले रंग का मार्केट में आता है, वो दो ग्राम प्रति दस लीटर पानी के हिसाब से स्प्रे कर सकते हो। या दोस्तों कॉपर ऑक्सीक्लोराइड को भी आप दो ग्राम प्रति लीटर पानी के हिसाब से स्प्रे कर सकते हो, दोनों से यह रोग खत्म हो जाएगा। अगर रोग ज़्यादा है तो पंद्रह दिन में यह स्प्रे दोहराएं। इस लिस्ट में अपना अगला रोग है फाइटोप्थोरा सीडलिंग ब्लाइट और मैक्रोफोमिना रूट रोट। दोनों में छोटे पौधे इस प्रकार से सूखने और मरने लगते हैं दोस्तों। तो इसके लिए अपने को जल निकास की व्यवस्था सही से करनी है, पौधे में पानी नहीं भरने देना है खेत में। और साथ ही साथ दोस्तों अगर जैविक उपचार करना चाहते हो तो ढाई किलो प्रति एकड़ के हिसाब से ट्राइकोडर्मा फेंक कर सिंचाई कर दें सिंचाई जल में। या दोस्तों स्प्रे करना चाहते हो तो दोस्तों उसके लिए आपको यूपीएल का साप या कॉपर ऑक्सीक्लोराइड को आपको दो ग्राम, दोनों को दो दो ग्राम प्रति लीटर पानी के हिसाब से, यानी दोनों में से किसी एक को दो ग्राम प्रति लीटर पानी के हिसाब से स्प्रे करना है, जिससे ये दोनों रोग भी खत्म हो जाएंगे। अगली जो समस्या आती है वो है फूलों का झड़ना। इसके लिए अपने को जब फूल आना चालू हो जाए तो एन ए ए जो कि मार्केट के अंदर बायर का प्लानोफिक्स नाम से आता है, उसको दोस्तों प्रति 16 लीटर वाले पंप के अंदर आपको 4 एम एल के हिसाब से मिलाना है, या दोस्तों प्रति 4 लीटर पानी के अंदर आपको 1 एम एल के हिसाब से मिलाकर स्प्रे करना है। तो इस प्रकार से वापस 15-20 दिन मान में इस स्प्रे को वापस दोहराने तो फूलों का झड़ना बिल्कुल रुक जाएगा और फलों का भी बहुत ही अच्छे तरीके से विकास होगा। ये तो हो गई रोग। और कीटों के बारे में बात करें तो सभी प्रकार के कीटों के बारे में बात करें जो बुआई से तक लगते हैं उनमें सबसे ज़्यादा तो लगता है अरंडी का सेमी लूपर, जो कोमल भागों को खाता है और फलों को खाता है, कलियों को खाता है और पत्तियों में छेद करता है। पूरे केवल पौधा पूरे पौधे को भी खा सकता है, केवल डंठल बच जाता है कभी-कभी तो। और जब ज़्यादा आक्रमण हो जाता है तो लगभग फसल को चौपट कर देता है। तो इस प्रकार का ये जो इल्ली होती है इसकी वो पौधे को खाती है और जो चलती है तो इस प्रकार से लूप बनाती हैं दोस्तों। दोस्तों इस इल्ली के जैविक बचाव और उपचार के बारे में बात करें, यानी जब आक्रमण कम है या इसके आने से पहले के बारे में बात करें तो आठ ट्रैप प्रति एकड़ के अंदर आप लगा सकते हो, लाइट ट्रैप लगा सकते हो, या दोस्तों एजाडिरेक्टिन 1500 पीपीएम नामक जैविक कीटनाशक को आप पाँच एम एल प्रति लीटर पानी के हिसाब से स्प्रे कर सकते हो। इससे रस चूसक कीट भी खत्म होंगे और सेमी लूपर इल्ली भी आने से रुकेगी दोस्तों। साथ ही साथ दोस्तों अगर इल्ली का आक्रमण ज़्यादा हो गया है या दोस्तों इल्लियाँ आने के बाद में किसका स्प्रे करें रासायनिक कीटनाशक का, तो उसमें कम हानिकारक और ज़्यादा प्रभावी कीटनाशक के बारे में बात करें तो कोराजन, वेस्टिकोर या कोस्को को 6 एम एल प्रति 15 लीटर वाले पंप के हिसाब से या दोस्तों 60 एम एल 200 लीटर पानी के हिसाब से स्प्रे करें। या दोस्तों एमामेक्टिन बेंजोट जो पाँच परसेंट एस जी होता है उसको 100 ग्राम प्रति एकड़ या दोस्तों 200 लीटर पानी के अंदर 100 ग्राम मिलाकर स्प्रे करें दोस्तों, और प्रति 15 लीटर वाले पंप के अंदर 10 ग्राम के हिसाब से स्प्रे करें। साथ ही साथ दोस्तों प्रोफेनोफॉस प्लस साइपरमेथ्रिन को भी आप स्प्रे कर सकते हो, लेकिन ये ज़्यादा नष्ट नहीं करती है, लेकिन मीडियम अगर आक्रमण है तो इसका आप स्प्रे कर सकते हो। ये जो इल्ली को नष्ट करने वाली दवाइयाँ थी, इनसे लीप माइनर जो पत्तियों में धारियाँ बनाने वाली जो इल्ली है वो भी नष्ट होगी। साथ ही साथ जो हेरी कैटरपिलर हैं यानी बाल वाली इल्लियाँ हैं वो भी नष्ट होगी। साथ ही साथ दोस्तों ये कैप्सूल बोरर यानी जो फल को खाने वाली जो इल्लियाँ हैं वो भी नष्ट होगी, यानी जो सभी प्रकार की इल्लियाँ नष्ट हो जाएगी या पत्तियों को खाने वाली इल्ली हो सभी नष्ट हो जाएगी। दोस्तों अगर बात करें तो अगले कीट के बारे में तो दीमक भी लगता है इसमें, जो क्या जड़ों को खाता है और जड़ के पास में जो तना होता है वहां पर मिट्टी के सुरंगें बनाकर पौधे को नष्ट कर देता है। तो दोस्तों इसके बचाव के लिए तो अपने को छोटे पौधे को ये नष्ट करना चालू कर देता है, वहीं से बड़े तक भी करता है लेकिन छोटे को भी कर देता है। तो उसके बचाव के लिए अपने को बीज को बोने से पहले अपने को चार एम एल क्लोरोपाइरीफॉस बीस परसेंट इसी को प्रति किलो बीज के हिसाब से बीज पर स्प्रे करना है और फिर छां में सुखाकर बोना है, यानी फफूंदनाशक के बाद में कीटनाशक का बीज पर स्प्रे करना है इस प्रकार से, और बीज को छां में सुखाकर बोना है ताकि इसका आक्रमण न के बराबर हो। लेकिन बाद में भी आक्रमण हो गया तो जमीन के अंदर डेढ़ लीटर क्लोरोपाइरीफॉस बीस परसेंट इसी को सिंचाई जल में देकर सिंचाई कर देवें। दोस्तों इसके अलावा इसमें मिलीबग लगती है। मिलीबग जो इस प्रकार का सफ़ेद ऊन यानी रुई नुमा जो कीट होता है पौधे का कोमल भागों का रस चूसता है और इसको ब्लॉक कर देता है, पूरे पौधे को ग्रोथ बिल्कुल रोक देता है और पौधा बिल्कुल रुक जाता है और बहुत ही अकड़न आ जाती है पौधे के अंदर, ये पूरा का रस चूसता है। तो दोस्तों इसके बचाव के लिए आपको प्रोफेनोफॉस पचास परसेंट इसी को दो एम एल प्रति लीटर पानी के अंदर बहुत ही इफेक्टिव स्प्रे है, इसको स्प्रे करें दोस्तों। दोस्तों अगर बात करें कि रस चूसक कीटों के बारे में तो पौधे में जो कोमल भाग हैं पत्तियों वगैरह को रस चूसते हैं ये और पत्तियों को मोड़ देते हैं, तो इसमें कई प्रकार के रस चूसक कीट लगते हैं। उसमें पहले प्रकार का है दोस्तों व्हाइट फ्लाई, जो सफ़ेद मच्छर होता है। इसके लिए आप डाइफेंथ्यूरॉन पचास परसेंट डब्ल्यू पी को डेढ़ ग्राम प्रति लीटर पानी के हिसाब से या दोस्तों एसिटामिप्रिड को 10 ग्राम प्रति 15 लीटर वाले पंप के हिसाब से, या दोस्तों एजाडिरेक्टिन 1500 ppm को 5 ml प्रति लीटर पानी के हिसाब से तीनों में से किसी एक का स्प्रे करें। इसके अलावा दोस्तों अन्य कई प्रकार के रसचूसक कीट लगते हैं, मच्छर लगते हैं, यानी पीले मच्छर जिन्हें थ्रिप्स कहते हैं, या दोस्तों मोइला जो काले होते हैं, हरे रंग के कीट होते हैं वो होते हैं, एफिड वगैरह, या दोस्तों जो लीफ होपर जो हरे रंग के जो कीट होते हैं वो भी इस प्रकार से पौधों का रस चूसते हैं। तो इनके लिए सावरे जो तीन चार तरह के मैंने ये कीट बताए लास्ट में, हरे, पीले, काले वगैरह, जो मोइला वगैरह रस चूसक कीट है, इनके लिए एक ही प्रकार की दवा काम में कर जाएगी, वो है इमिडाक्लोप्रिड 17.8 एस एल को दोस्तों 10 एम एल प्रति पंप के हिसाब से या 100 एम एल को 200 लीटर पानी के हिसाब से मिलाकर स्प्रे करना, या दोस्तों सिंजेंटा की अलिका को 80 से 100 एम एल को 200 लीटर पानी में मिलाकर स्प्रे करना है, या दोस्तों प्रति 15 लीटर वाले पंप के अंदर इसको 8 से 10 एम एल के हिसाब से मिलाना है, या दोस्तों इफ्को की इरुका को भी 8 से 10 एम एल प्रति पंप के हिसाब से मिलाकर स्प्रे करें, जिससे ये सभी प्रकार के तीनों चारों प्रकार के रस चूसक कीट खत्म हो जाएंगे। दोस्तों इसके अलावा एक लाल मकड़ियाँ भी लगती हैं, जो पौधे पर आपको इसके जाले दिख जाएंगे या पत्तियों पर आपको ऐसे खुरदरी पत्तियां दिख जाएगी, तो या लाल लाल मकड़ियाँ भी दिख जाएगी। तो उसके लिए भी आप जो ये कीटनाशक आपको स्क्रीन पर दिख रहा है उसका आप स्प्रे कर सकते हो, प्रोपरजाइट ओमाइट का वगैरह का स्प्रे कर सकते हो दोस्तों, जिसकी डोज वगैरह सारी जानकारी आपको स्क्रीन पर दिख रही है दोस्तों। और arandi ki kheti की अन्य सभी प्रकार की जानकारी भी आपको भारतीय किसान यूट्यूब चैनल पर arandi ki kheti नाम की प्लेलिस्ट में मिल जाएगी। आशा करता हूं कि यह video आपको बहुत ही पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो video को लाइक करें और भारतीय किसान यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि खेती बाड़ी और किसानों से जुड़ी जानकारी सबसे पहले आपके मोबाइल में पहुंच।